आप देख रहे हैं तेजखवर 24 और वक्त है खबरों का जवलपूर में गोरकपूर पुलिस ने दो सातिर वाहन चोरो और दो चोरी के वाहन खरीदने वालों को गिड़फ्तार किया है जिनके कबजे से चोरी के साथ वाहन और एक मोबाइल बरामत किया गया है जिनकी कीमत 3,60,000 रुपए बताई जा रही है दरसल पुलिस को खबर मिली कि दो अग्यात लोग बेदी नगर में एक एक्टिवा सस्ते दाम में बेच्टे की फिराग में खड़े हैं पुलिस ने तुरंती घेरा बंदी कर साथिर चोरों को दपोश लिया जानकारी के अनुसार पंकच रैकवार और सिवा वर्मन नाम के दोनों संदिग्धों के पास बरामत एक्टिवा बाइक चोरी की पाई गई जिसके बाद उनसे सघन पूश ताच में सेहर के आला गला गिलाके में चोरी हुई साथ बाइक बरामत की गई इन में से दो बाइक आरोपी ने राहुल सोंदिया और राहुल कुडोपा को बेची थी जिसके चलते पुलिस ने उन्हें भी आरोपी बनाया यह कल की घटना है कल शाम को खाना प्रभारी गुरक्पूर को इसके सुट्रों से यह व्याद हुआ कि सेटी नगर में दो व्यक्ति कुछ दू विलर गाड़ी को बेचने की फिराग में है और वो काभी सस्ती कीमत पर उसको बेचने जा रहे हैं और समवता वो गाड़ियां चोड़ी ही हो सकती हैं यह सुचना खाना प्रभारी को सारी का पांड़े को मिली थी इस सुचना के सत्यापन के लिए उन्होंने त्राइंगांज के सहयोग से और घेराबंदी करके इन दोनों ही लोगों को पकड़ा जिसमें एक तो पंकज रहकवार और शिवा वर्मन ये दो व्यक्ति इसकाल पकड़े गए और दोनों से ही एक एक वाहन भी इनके कपजे से बरामत हुआ इनसे विष्ट्रिक पूस्तांच की गई पूस्तांच करने पर इन्होंने बताया कि इन्होंने जो गाडियां सेल करने वाले थे वो चोरी की थी और इन्होंने अन्य थाना छेत्रों से भी एक्टिवा गाडियां चोरी करना सुधार दिया है इसमें इनके कब्जे से पूस्तांज करना के दोरान कुल साथ टू हिलर गाडियां बरामत की गई है। और आगे की व्यधानी कारवा इनके गुरू के की जा रही है। शिवा बर्मन है यह पंकर रहटवार जो है गाडियों चोरी करके शिवा बर्मन को देता था। और शिवा बर्मन अपने अन्य साथ ही राहूल कुरोपा और राहूल सुन्धिया इनके माध्यम से यह गाडियों को सेल कर देते थे। या कभी किसी को गिरी में पर रख देते थे। इस प्रकार से भी यह करते थे। तो इन्होंना यह बताए कि जो एक्क्वा गाडियां है वो उनको आसारी से खोलने में लॉक खोलने में असानी होती है। और इसलिए वो एक्क्वा गाडियां जाजाएकर चोरी करते है।